हेलो नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि एमडीएस यूनिवर्सिटी के जो फॉर्म स्टार्ट हो गए थे उसमें जो क्या फॉर्म भरते समय क्या क्या समस्या आ रही है। एक तो सबसे मोटी समस्या ये आ रही है कि फ़ोटो सेट नहीं हो रही है, तो उसका भी मैं आपको इलाज बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको फॉर्म भर के दिखाऊंगा कि कहाँ से फॉर्म भरना है आपको, बाद में आपको वो भी बताऊंगा कि फ़ोटो सेट कैसे करनी है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले गूगल में जाना होगा। गूगल में जाने के बाद में आपको एम डी एस यू लिख के सर्च करना होगा। M D S U M D S U लिख के सर्च करने के बाद में ये पोर्टल आपको दिख रहा है, रिजल्ट एम डी एस यूनिवर्सिटी अजमेर, ये ओपन होगा। ये ओपन होने के बाद में इसको आपको क्लिक करना है, इसको ओके करना है और ये पोर्टल खुल जाएगा। जैसे ये पोर्टल खुलेगा उसके बाद में आपको क्या करना है, उसके बाद में आपको स्टूडेंट पैनल पे ओके करना है। आपको इसको ओके करोगे तो ये सा डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। इसके अंदर आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिल रहा है, ये देख रहे हो आप, एग्ज़ाम फॉर्म 2022, एग्ज़ाम फॉर्म 2022, इसको ओके करना है और ये ओपन हो गया। उसके बाद में आपको क्या करना है, फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे दिख रहा है अप्लाई फॉर एग्ज़ाम फॉर्म 2021-22, इसको ओपन करना है आपको। जैसे आप ये पैनल ओपन करोगे तो ये एग्ज़ाम ऑनलाइन एग्ज़ाम फॉर्म 2022 वाला ओपन हो जाएगा। और इसमें आपको फॉर्म भरने के लिए सेलेक्ट कैटेगरी पे ओपन करना है। जैसे आप सेलेक्ट ओपन है, इसमें रेगुलर, अक्स स्टूडेंट और नो एन सी स्टूडेंट मतलब समय पार्टी, आप जिस कैटेगरी से फॉर्म भरना चाहते हो वो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो मैं आपको फॉर्म भर के दिखा रहा हूँ कि समय पार्टी विद्यार्थी का, तो आपको एन सी दबाना है यहाँ पे। उसके बाद में यूजी, पीजी और अदर, यहाँ पे देखो एक तो है सेमेस्टर वाले वो भी भर सकते हैं, पीजी वाले भी भर सकते हैं, यूजी वाले भी भर सकते हैं, प्रोफेशनल वाले, एलएलबी वाले और एजुकेशन वाले। जो बीएड, बीएसटीसी बीएड वाले हैं वो एजुकेशन पे यहाँ पे भरना है, जो वकालत कर रहे हैं वो एलएलबी पे वहाँ पे भरना है। तो आप मैं आपको पीजी का फॉर्म भर के दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं पीजी सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद में आपको कौन से एमए का भरना है, एम कॉम का भरना है, एम फिल का भरना है, एमएससी का भरना है, वो आप सिलेक्ट कर ले। तो मैं एमए फाइनल का भर रहा हूँ तो वो सिलेक्ट करूँगा।
उसके बाद में आप कौन सी सब्जेक्ट से भर रहे हो, तो मैं आपको पॉलिटिकल साइंस से भर के दिखाऊंगा। Political science M A political science 2022। उसके बाद में आपको कॉलेज सेलेक्ट करना है, तो मैं आपको कॉलेज सेलेक्ट करके दिखाऊंगा। तो मैं कॉलेज सेलेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पे, जो आपके नज़दीक कॉलेज है उसको आप सेलेक्ट कर सकते हो। मैं कुचामन कॉलेज कुचामन सिटी सेलेक्ट कर ली। उसके बाद में आपको ऑनलाइन पेमेंट करना है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है अपील अंडर ऑर्डिनेंस, यानी यदि आप प्रवेश और फाइनल ईयर के किसी <coughs> भी विषय में इम्प्रूवमेंट करना चाहते हो तो यस का जो बटन दबाए, अन्यथा नो। तो हमें कोई इम्प्रूवमेंट नहीं चाहिए, तो हमने नो कर दिया। उसके बाद में आपको यहाँ पे फिल एग्जामिनेशन फॉर्म या इसका प्रिंट निकालना चाहते हो तो प्रिंट निकाल सकते हो, और रिसिप्ट पेमेंट की वो तो अभी आए बनेगी नहीं, तो आपको यहाँ पे दबाना है फिल एग्जामिनेशन फॉर्म। जैसे ही आप इसको ओपन करोगे तो ऐसा डैशबोर्ड ओपन होगा। मेन एग्जाम रोल नंबर, तो यहाँ पे पिछले ईयर का आप प्रीवियस ईयर का रोल नंबर डाल सकते हो। उसके बाद में कौन से ईयर में की वो ईयर, एनरोलमेंट का ईयर, और यहाँ पे एनरोलमेंट आपको डालना है। यदि आपके पास में वो नहीं है तो आप यहाँ पे फिल रिफ्रेश फॉर्म दबा सकते हो। तो यहाँ पे आप रिफ्रेश फॉर्म पे दबाओगे तो इस तरह का आपको खुला हुआ मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको नाम भरना है, जैसे आपने भर दिया नाम Rakesh Kumar, T K E S Rakesh Kumar. उसके बाद में हिंदी में भरना है आपको राकेश, राकेश कुमार। उसके बाद में आपको क्या करना है, उसके बाद में आपको फादर्स का नाम भरना है, पहले इंग्लिश में भरना है फिर उसको हिंदी में भरना है। राकेश कुमार के फादर्स का नाम लिख दिया जैसे बी एच ए जी भगवान राम। उसके बाद में हिंदी में लिखना है आपको भगवान राम। उसके बाद में आपको मदर्स का नाम भरना है इंग्लिश के अंदर, तो मैंने भर दिया सी एच छोटी देवी। फिर बाद हिंदी में भरना है आपको छोटी देवी। उसके बाद में आपको यहाँ पे फ़ोटो, फ़ोटो वाली साइज़ है, देख लो आप इसके अंदर अधिकतम पासपोर्ट साइज़ भरना है सौ के बी के अंदर आपको फ़ोटो की साइज़ लेनी है, और सिग्नेचर की साइज़ लेनी है पचास के बी के अंदर।
तो आप यहाँ पे फ़ोटो और सिग्नेचर जैसे ही आप डालोगे तो वो सही फॉर्मेट के अंदर लेना है। इसके अंदर देख सकते हो आप एक और सिस्टम दिया हुआ है, देखो यहाँ पे विथ अधिकतम आठ सेमी और हाइट अधिकतम दस सेंटीमीटर के अंदर। सिग्नेचर की बात करें तो यहाँ पे विथ पाँच सेमी और हाइट तीन सेंटीमीटर की लेनी है। जैसे मैं आपको पहले फ़ोटो डाल के लगा के दिखाता हूँ तो उसके अंदर क्या रिस्पॉन्स आता है, देखिए। जैसे आप यदि कोई फ़ोटो डालना चाहते हो तो देख लो, ये फ़ोटो मैंने यहाँ से मेरी कोई फ़ोटो है और डाल के दिखा रहा हूँ आपको। डाउनलोड किधर गया, मैंने यहाँ पे फ़ोटो लगा दी मेरी। उसके बाद मैं सिग्नेचर लगा रहा हूँ, ये मैंने सिग्नेचर लगा दी। उसके बाद में क्या करना है, आपको नेक्स्ट पे दबाना है। तो मेन प्रॉब्लम यही आ रही है कि मतलब आप मोबाइल से फॉर्म भरोगे तो ये प्रॉब्लम आ जाएगी आपको। कहाँ पे गया वो, ये देख सकते हो आप, मतलब फ़ोटो की साइज़ आप सौ के बी से कम है और सिग्नेचर की पचास के बी है से कम है, लेकिन देखो ये विद इन और ये ये वाला मैटर थोड़ा सही नहीं हो रहा है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन बता रहा हूँ, वो डाउनलोड करना होगा। आपको गूगल प्ले स्टोर में जाना है, गूगल प्ले स्टोर में जाना है और फ़ोटो देख सकते हो आप, ये वाला मैं बता रहा हूँ आपको, फ़ोटो एडिटर नाम से सर्च करना है और ये वाला दिख रहा है आपको, देख मैं फ़ोटो देख लेना इसकी, फ़ोटो एडिटर ये वाला लोगो है, आराम से देख लेना। इसको आपको इंस्टॉल करना है। देख रहे हो आप फ़ोटो एडिटर, इसको आप ओके करोगे और इसको आप डाउनलोड कर लेना। मेरा किया हुआ है तो ओपन दिखा रहा है तो मैं ओपन करके दिखाऊंगा।
ये मैंने ओपन कर लिया है। उसके बाद में आपको क्या करना होगा, आपको दे ये दिख रहा है न्यू, ये न्यू, इस पे दबाना है, इसको ओके करना है। और यहाँ पे आपको वहाँ पे भी तीन कितनी दे रखी थी, आठ, और यहाँ पे दे रखी दस। उसको यहाँ पे सेमी पे क्लिक करना है और इसको ओके कर लेना है। तो इस तरह का पेज आ जाएगा। उसके बाद में आपको नीचे यहाँ पे लिखे हुए आएंगे तो नीचे आपको सरका के लाना है यहाँ पे टेक्स्ट एंड इमेज। जैसे अब इसको ओके करोगे उसके बाद में ओके करना है आपको, और यहाँ पे फिर ये वाला फ़ोटो पे दबाना है, इसको अप्लाई करना है। गैलरी से आपको फ़ोटो लेके आनी है। गैलरी से आप अपनी कोई सी भी फ़ोटो है उसको आप ओपन कर लीजिए। माना कि मैं आपको फ़ोटो लेके दिखा रहा हूँ, ये वाली फ़ोटो देख रहा, ये तो चलो ये तो अलग फ़ोटो है, इसको रहने दो, दूसरी लेते हैं। मैं कोई दूसरी फ़ोटो लेके दिखा रहा हूँ आपको। चलो ये फ़ोटो लेके दिखा रहा हूँ। इसके बाद में आपको थोड़ा बाहर से दिख रहा है तो उसको क्रॉप कर लेना। ये मैंने क्रॉप कर ली है। उसके बाद में आपको यहाँ पे इसको पूरे पेज पे लगा देना है जहाँ पे आपको दिख रहा है, और उसके बाद में आपको ओके कर लेना है। इसके बाद में आपको क्या करना है, इसके बाद में आपको यहाँ पे डाउनलोड वाला दिख रहा है, इसको डाउनलोड करना है। और आपको यहाँ पे सेव एज है, इस पे देना है, गैलरी पे नहीं देना है क्योंकि यहाँ पे नाम चेंज नहीं होगा, आपको फ़ोटो का नाम भी चेंज करना। तो सेव एज पे दबाओगे तो यहाँ पे आपका फ़ोटो वाला नाम आ जाएगा। इसको हम अपना राकेश जो भी नाम है वो डाल के सेव कर लेना है और अपने फ़ोन के अंदर सेव हो जाएगी। उसके बाद में आपको क्या करना है, सिग्नेचर सेव करना है। इसके लिए वापस आपको बैक जाना पड़ेगा और न्यू पे दबाना होगा। इसकी आपको करनी है पाँच इंटू तीन, तीन वाला, और इसको ओके करना है। इसके बाद में ओके करने के बाद में आपको यहाँ पे जाना है और टेक्स्ट एंड इमेज पे ओके करना है। उसके बाद में प्लस वाला दबाना है, प्लस के बाद में यहाँ पे फ़ोटो वाला दबाना है और गैलरी के अंदर जाके अपनी सिग्नेचर किए हुए वो लेना है आपको। रिसेंट के अंदर जो भी आपने सिग्नेचर किए, मैंने ये सिग्नेचर करके दिखा रहा हूँ आपको। इसको पहले आप क्रॉप कर लेना।
ये क्रॉप कर लिया। उसके बाद में अप्लाई करना है और आपको इस फोटो के बराबर सेलेक्ट करना है। उसके बाद में क्या करना है, उसके बाद में देखिए तो आराम से इसको ओके कर लिया। उसके बाद में ओके करिए, ओके कर लिया। उसके बाद में इसको आपको सेव करना है और सेव एज के अंदर दबा के इसके अंदर आपको सिग्नेचर के राकेश सिग्नेचर लगा के इसको सेव कर लेना है। सेव कर लिया। उसके बाद में आपको जाना है इधर वापस अपने फॉर्म पे, यहाँ पे फॉर्म पे जो प्रॉब्लम हो रही थी उसके बाद में आपको फॉर्म पे जाना है और यहाँ पे बैक वाला दबाना है। वापस भरना पड़ेगा इसको भी। हमने वापस जल्दी जल्दी राकेश कुमार हिंदी के अंदर भी राकेश कुमार बोल लिया। उसके बाद में भी पिताजी का नाम पी एच ए भगवान राम, हिंदी के अंदर भगवान राम भर लिया। उसके बाद में आपको माता का नाम भरना है इंग्लिश में छोटी देवी, हिंदी के अंदर भरना है छोटी देवी। उसके बाद में आपको फ़ोटो लगानी है अपनी, यहाँ पे अपना फ़ोटो लगानी है जो आपने सेव की वो फ़ोटो आपको लेनी है। यहाँ पे रिसेंट पे आज आपको फ़ोटो मिल जाएगी। रिसेंट पे दबाओगे तो आपको ये फ़ोटो मिल गई राकेश। उसके बाद में ये फ़ोटो मिल गई आपको, फ़ोटो आ गई। उसके बाद में आपको सिग्नेचर पे जाना है, ये आपके सिग्नेचर आ गए। उसके बाद में आपको ओके करना है और देख सकते हो आप यहाँ पे सिग्नेचर और फ़ोटो दोनों आपको दिखाई दे रही है। उसके बाद में आपको फॉर्म भरना है। यहाँ पे कैटेगरी है, कैटेगरी के अंदर आप जो भी ओबीसी, मेल सी कुछ भी है जो वो आपको भर सकते हो। ओबीसी भर दी है मैंने। जेंडर के अंदर मेल, उसके बाद में अदर कैटेगरी कुछ है या नहीं है उसको अदर कर देना, या नहीं है तो नॉन कर देना। उसके बाद में क्या आप सूची पी शेड्यूल के अनुसार परीक्षा शुल्क लौटाने की जाने के पात्र है, तो इसमें नो रहने देना। उसके बाद में आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ भरनी है, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पे भर देना। उसके बाद में आपको क्या आप इस यूनिवर्सिटी में पहले से नामांकित है, है तो यस करना है, नहीं है तो नो करना है। तो मैंने यहाँ पे नो कर रहा हूँ। आपको माध्यम भरना है तो माध्यम आपने हिंदी भर दी, हिंदी भर दिया। उसके बाद में अपना एड्रेस है, जो भी अपना एड्रेस है वो भरना है।
यहाँ पे स्टेट भरना है आपको। उसके बाद में यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट भरना है, मैं डिस्ट्रिक्ट भर रहा हूँ, यहाँ पे नागौर डिस्ट्रिक्ट भर रहा हूँ। उसके बाद में पिन कोड भरना है आपको, जो भी आपका पिन कोड है वो भर सकते हो आप। उसके बाद में आपको मोबाइल नंबर भरना है, चार पाँच छः सात आठ नौ दस। उसके बाद में आपको अपनी ईमेल आईडी भरनी है। यहाँ पे ईमेल आईडी भरने के बाद में यहाँ पे आपको you have applied in the exam of university last year, yes या नो, यस। उसके बाद में आपको पिछली बार के अपने रोल नंबर भरना है। रोल नंबर भरने के बाद में आपको यहाँ पे क्लास भरनी है, कौन सी क्लास में थे आप, मतलब एमए प्रवेश भरना है, 2021 में थे। उसके बाद में आपको लास्ट ईयर का यहाँ पे रिकॉर्ड डालना है, एडिट रोल नंबर भरना है। यहाँ पे मैं यहाँ पे रोल नंबर भर रहा हूँ, ईयर भरना है आपको लास्ट ईयर का, और कितने में से कितने नंबर आपने प्राप्त किए वो भरना है, और यहाँ पे कौन सा प्रमोट हुए, फेल हुए, पास हुए वो भरना है। उसके बाद में आपको सब्जेक्ट चूज़ करनी है, जैसे आप सब्जेक्ट चूज़ कर लो। उसके बाद में आपको यहाँ पे प्रोसीड पे दबाना है। उसके बाद में आपको यह चालान निकल के दिख रहा होगा, चालान निकल जाएगा। इस चालान तक यदि आप इसको चेक कर सकते हो, यहाँ तक आपको कोई भी प्रॉब्लम दिख रही है फॉर्म के अंदर, सब्जेक्ट के अंदर, तो आप वापस जाके फॉर्म भर सकते हो। एक बार चालान कट गया उसके बाद में आपका फॉर्म मतलब वापस पेमेंट नहीं दिया जाएगा। तो उसके बाद में अब आपको यदि आपको पेमेंट करना है, पेमेंट करना है तो पेमेंट करने के लिए यहाँ पे आपको दिख रहा है मेक पेमेंट, इसको आपको दबाना है। जैसे ही आप मेक पेमेंट पे ओके करोगे तो आपको ऑनलाइन पेमेंट करने का सिस्टम आ जाएगा। अभी तो ये आ रहा नहीं है, मिस्टेक आ रही है। यहाँ पे आपको पेमेंट करने का सिस्टम आएगा, तो वो आपको मेक पेमेंट मिस्टेक आ रही है, अभी नहीं हो रहा है ये। उसके बाद में आप प्रिंट भी निकाल सकते हो, होम पर भी जा सकते हो, लेकिन प्रिंट आपको पेमेंट करना है तो प्रिंट यहाँ पे होगा। इनवैलिड रिक्वेस्ट हो रही है। फीस जमा करवाने के उपरोक्त मेक पेमेंट बटन पर क्लिक करिए। फीस जमा किए बिना आप आवेदन प्रिंट प्राप्त नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे पेमेंट जमा करने के बाद में यहाँ प्रिंट निकालेंगे मिस्टेक। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी या हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे आप जो रिक्वेस्ट करोगे तो आपको मैं प्रॉब्लम पूरी सोल्यूशन बताऊंगा। धन्यवाद दोस्तों।